Hello guys, welcome back to your YouTube channel Jupiterclasses. जैसा कि आपको पता है हमारा लेक्चर सीरीज चल रही है सोशल चेंज पे। तो पहले जो लेक्चर दिया उस पर सोशल चेंज पे दिया है। सोशल चेंज का मीनिंग क्या है वो बता दिया, करेक्टरिस्टिक्स क्या है उसकी वो बता दिया। आज हम देखेंगे सोशल चेंज के अलग और भी बहुत से सब टॉपिक्स थे। उसके बाद सब टॉपिक्स सब टॉपिक्स में क्या क्या थे, industrialization, मॉडर्नाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, ठीक है। तो आज हम नेक्स्ट देखेंगे। तो जिसने वो बुक परचेज़ नहीं की है सोशियोलॉजी स्पेशलाइजेशन, वो परचेज़ भी कर ले, ठीक है। और जो जिसको भी कोई PDF वगैरह चाहिए होती है वो हमारे Telegram Channel पे मिल जाती है। और Telegram Channel आपने कैसे ज्वाइन करना है, हमारे डिस्क्रिप्शन लिंक में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में भी आप, डिस्क्रिप्शन पे भी आपको लिंक मिल जाता है। वहाँ से, वहाँ पे क्लिक करके आप डायरेक्ट टेलीग्राम से जुड़ जाते हो, ठीक है। टेलीग्राम पे पहुँचोगे, वहाँ पे ज्वाइन कर देना है Jupiterclasses। तो वहाँ पे आपको जो भी PDFs चाहिए होती हैं, मैक्सिमम मतलब जो भी हम लेक्चर्स देते हैं उसकी PDF आपको वहाँ पे मिल जाती हैं, ठीक है। जैसे लेक्चर ख़त्म होता है फिर हम पूरी PDF वहाँ पे डाल देते हैं, ठीक। जैसे कि जो पिछला लेक्चर था सोशल चेंज का, वो वाली PDF भी अब ग्रुप में आ गई है, ठीक। और हमारी जो क्लासेस होती हैं, क्लासेस रिकॉर्डेड होती हैं, रिकॉर्डेड क्लासेस होती हैं, ठीक है। तो लाइव खाली I think खाली जो करंट अफेयर्स वगैरह हो गए वही होता है, बाकी सारा कुछ रिकॉर्डेड होता है, ठीक है। तो ये कुछ क्वेरीज थी जो मैंने कमेंट में पढ़ी थी, जिसके जिसके जो थे तो मैंने बता दिया। अगर इसके अलावा भी किसी को कोई डाउट होगा तो वो कमेंट कर लेगा, ठीक है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, आज का हम अपना सब यूनिट का देखेंगे। सब यूनिट लास्ट है ये, ठीक है, फर्स्ट यूनिट का लास्ट सब यूनिट है, जिसमें क्या है हमारा industrialization, मॉडर्नाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। सोशल चेंज हमने पढ़ लिया है, ठीक है। तो आज हम देखेंगे industrialization क्या होता है, ठीक है, उसके कुछ करेक्टरिस्टिक्स, हो सकता है हम मॉडर्नाइजेशन भी देख लें साथ साथ में, है ना। तो industrialization क्या है, बोलता है industrialization is a historical and economic process characterized by wide spread adoption of industrial method of production. जब हमने इंडस्ट्रियल मेथड ऑफ प्रोडक्शन का स्टार्टअप किया, जब इंडस्ट्रीज के सेटअप हो गए, it involves transition from agrarian and manual labour based economies to ones dominant by industries, mechanization and mass production. हमने क्या किया, जो भी प्रोडक्शन करनी थी उसके लिए हमने क्या किया, इंडस्ट्रीज़ का सेटअप किया, ठीक है। एक इंडस्ट्रीज़ का जहाँ पे सेटअप हो गया, इंडस्ट्रीज़ आ गई, मशीनें आ गई, तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, उसको हम industrialization बोलते हैं, ठीक है। उस इकोनॉमिक प्रोसेस या हिस्टोरिकल की बात करें, industrialization कोई आज का प्रोसेस नहीं है, industrialization बहुत पहले आया है, ठीक है।
तो बोलता है क्या है, बोलता है industrialization is a historical and economic process है जो किससे जुड़ा हुआ है हमारे इंडस्ट्रियल मेथड ऑफ प्रोडक्शन से, ठीक है। किससे जुड़ा हुआ है हमारे, हमने जो इंडस्ट्रियल मेथड चुना था प्रोडक्शन के लिए, अडॉप्ट किया था, वो हमारा क्या प्रोसेस है, industrialization. It involve the transition from, किस चीज़ की ट्रांजिशन, ये ट्रांजिशंस थी, परिवर्तन था, चेंजेस थी, जो एग्रीगेरियन ट्रांजिशंस मीन्स परिवर्तन होना है ना, चेंजेस होना, किसमें, परिवर्तन काल भी बोल सकते हो आप इसको, जिसको हिंदी आती है तो वो परिवर्तन काल अच्छे से समझ जाएगा, जिसको नहीं आती है वो भी अच्छे से समझ जाएगा कि चेंजेस की बात करता है। ट्रांजिशंस फ्रॉम एग्रीगेरियन जो था, एग्रीकल्चर से जो हम प्रोडक्शन करते थे या मास लेबर बेस्ड हम क्या करते थे, इकॉनमी बनाते थे, है ना, तो उसको डोमिनेट किसने किया, once dominate by industries, mechanization और मास प्रोडक्शन होने लगी, ठीक है। तो इंडस्ट्रीज आई, उसकी वजह से क्या हुआ, जो एग्रीगेरियन जो एग्रीकल्चर का काम था, कहीं ना कहीं एग्रीकल्चर सिस्टम जो है वो कम हो गया, ठीक है, उसका ट्रांजिशन हो गया, उसमें परिवर्तन काल आ गया, ठीक है। किसकी वजह से, इंडस्ट्रीज़ की वजह से मास प्रोडक्शन हो गई, ज़्यादा से ज़्यादा हम मतलब क्या प्रोडक्ट क्या बनाने लगे, है ना, ज़्यादा से ज़्यादा हम मास प्रोडक्शन होने लगी, बहुत ज़्यादा तादाद में प्रोडक्शन होने लगी, तो उसको क्या बोलते हैं हम, इंडस्ट्रियलाइजेशन, ठीक है। इंडस्ट्रीज़ का सेटअप होना, इंडस्ट्रियल मेथड का अडॉप्ट करना प्रोडक्शन के लिए, उसको हम इंडस्ट्रियलाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपको समझ आ गया होगा, है ना, इंडस्ट्रियलाइजेशन क्या होता है। अब इसके कुछ की एस्पेक्ट्स हैं जो हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन करके, ठीक है, कि इंडस्ट्रियलाइजेशन के क्या-क्या एक की एस्पेक्ट्स हो सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ बोलता है इसमें क्या है, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है। सबसे पहली चीज़ क्या है इसमें, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट होती है, ठीक है। मीन्स एस्पेक्ट समझते हो आप कि एस्पेक्ट्स मीन्स नेचर या पहलू जिसको बोलते हैं या रूप बोल सकते हो आप, ठीक है, तो वो है। उसमें सबसे पहली चीज़ क्या होती है इंडस्ट्रियलाइजेशन में, हमारे पास टेक्नोलॉजी की एडवांसमेंट होती है। तो ये हमें पहले ही पता है कि इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है वो क्लोजली टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट से ही जुड़ी हुई है, ठीक है। The introduction of new machineries, क्या क्या आता है हमारे न्यू टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट में, मतलब एक चीज़ का टेक्नोलॉजी का एडवांस हो जाना और चीज़ें हमें नई नई चीज़ों का आना, ठीक है, एडवांस में न्यू मशीनरीज आ जाती हैं, टूल्स आते हैं ना, process revolutionise the way goods and service are produce, है ना। ये चीज़ें किस लिए आती हैं, हम क्या करते हैं इससे, जो गुड्स होती हैं, जो चीज़ें होती हैं वो बनाते हैं ना, गुड्स एंड सर्विस को प्रोड्यूस करने के लिए। This often includes the development of steam engine, electricity, है ना, अदर इनोवेशंस को, और भी बहुत सी इनोवेशंस है जो क्या करती हैं, इंक्रीज क्या करती हैं, एफिशिएंसी और आउटपुट ज़्यादा देती हैं, ज़्यादा मास प्रोडक्शंस करती है ना, ज़्यादा ज़्यादा हमें फ़ायदा मिलता है, ठीक है। तो ये किसका एस्पेक्ट है, किस नेचर है, ये है इंडस्ट्रियलाइजेशन का। तो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट क्या है, क्लोजली लिंक्ड है किससे, हम्म, हमारे इंडस्ट्रियलाइजेशन से, ठीक है। याद रखना, ये आपको MCQS भी आ सकता है, है ना।
हमें कंसेप्ट क्लियर करते हैं, ठीक है, कंसेप्चुअल हम ठीक होने चाहिए। फिर दूसरा है मास प्रोडक्शन, ठीक है। अब किसी ने ये थोड़ी बोलना है आपको कि कौन सी इंडस्ट्रीज़ है, आपको ये बोलेंगे कि इंडस्ट्रियलाइजेशन का कौन सा फंक्शन है, ये उसमें है कि नहीं है। क्या पता आपको डिफरेंस बता देंगे कि मॉडर्नाइजेशन और टेक्नोलॉजिकल ये इंडस्ट्रियलाइजेशन का डिफरेंस क्या है, है ना, डिफरेंस क्या है, मतलब कैसे आप उसको अलग बता सकते हो, ठीक है। तो वही चीज़ें हैं हम यहाँ पे देख रहे हैं अभी, जैसे कि इंडस्ट्रियलाइजेशन में किसका सेटअप हुआ, इंडस्ट्रीज़ का सेटअप हुआ, ठीक है। तो मॉडर्नाइजेशन में थोड़ी ना इंडस्ट्रीज़ का सेटअप हुआ है, है ना, या ग्लोबलाइजेशन में थोड़ी ना इंडस्ट्रीज़ का सेटअप हुआ है। तो हर कोई किसी न किसी का किसी न किसी से थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है, तभी इनके तीन पार्ट्स बनाए हैं, इंडस्ट्रियलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन और मॉडर्नाइजेशन, ठीक है। ये इंटररिलेट करते हैं बट एक जैसे नहीं है, ठीक है। ये इनमें आपको कॉमन चीज़ें देखने को मिलेंगी लेकिन एक जैसे नहीं है, ठीक है, डिफरेंट है, ठीक है। तो दूसरा क्या आया हमारे पास, मास प्रोडक्शन। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होने लगी हमारे पास, प्रोडक्ट बनाने लगे हम, किसके वजह से, इंडस्ट्रीज़ के वजह से, फैक्ट्रीज़ की वजह से, है ना। इंडस्ट्रीज़ का सेटअप हुआ, मतलब इंडस्ट्रीज़ आई, फैमिली मीन्स फैक्ट्रीज़ आई, फैक्ट्रीज़ में हम क्या लगे, ज़्यादा से ज़्यादा मास प्रोडक्शन होने लगी, है ना, ज़्यादा चीज़ें हम क्या लगे बनाने लगे। बोलता है one of the defining features of industrialization is mass production. Mass production भी क्या है उसका एक, मतलब इंडस्ट्रियलाइजेशन को डिफाइन करने के लिए एक बहुत बड़ा फीचर्स है, बहुत बड़ी विशेषताएं हैं, ठीक है, खासियत है। तो बोलता है factories and assemblies lines becomes a central and production processes allowing a large scale manufacture of goods, है ना। ज़्यादा से ज़्यादा हम चीज़ें बनाने लगे, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चर करने लगे। This shift result increase productivity and ability to meet growing demand, है ना। यही चीज़ें क्या लगी करने इन्होंने ही, इसकी वजह से क्या हुआ, इंडस्ट्रियलाइजेशन या फैक्ट्री की वजह से मास प्रोडक्शन होने लगी, है ना, इंक्रीज हो गई हमारी प्रोडक्टिविटी, इंक्रीज हो गई और डिमांड भी क्या हो गई, एबिलिटी टू मीट ग्रोइंग हो गई, है ना, बढ़ गई। फिर बोलता है और क्या चीज़ हुई इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से। सबसे पहले मैंने बोला आपको टेक्नोलॉजी का एडवांसमेंट हो गया, ठीक है भाई, वो आपको पता चल गया। सेकंड में बोला मैंने मास प्रोडक्शन हो गई, ठीक है भाई, ज़्यादा से ज़्यादा हम क्या लगे चीज़ें बनाने लगे, फैक्ट्री से ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शंस में काम होने लगा, है ना। इंसान उतना तेज़ काम नहीं कर सकते थे जितनी हमारी मशीनरीज करती हैं। तो थर्ड वन चीज़ आ गई हमारी अर्बनाइजेशन। अर्बनाइजेशन क्या होता है? अर्बनाइजेशन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें क्या होता है, जो रूरल के पीपल होते हैं ना, वो सिटी की तरफ जाते हैं। तो जाएंगे क्यों, है ना। इंडस्ट्रियलाइजेशन, फैक्ट्री का सेटअप हुआ तो लोग क्या लगे करने, लोग घरों से बाहर निकलने लगे और कहाँ के लिए जाने लगे, रूरल एरिया से अर्बन की तरफ जाने लगे, ठीक है, जहाँ पे इंडस्ट्रीज थी, जहाँ पे फैक्ट्रीज थी, ठीक है, तो वहाँ के लिए जाने लगे। तो उसको, उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम, अर्बनाइजेशन, ठीक है। बोलता है क्या बोलता है, industrialization typically, typically leads to a significant urbanization as people migrate from rural areas to cities, ठीक है। रूरल एरिया से लोग माइग्रेट होके कहाँ जाने लगे, सिटीज़ में। इस प्रोसेस को हम अर्बनाइजेशन बताते हैं, ठीक है। जब पीपल माइग्रेट होते हैं रूरल एरिया से अर्बन एरियाज या सिटीज़ की तरफ, तो उस प्रोसेस को हम अर्बनाइजेशन बताते हैं, ठीक है। तो ये किसकी वजह से हुआ है, ये इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से हुआ है। वो गए क्यों, रीज़न है ना, लोग रूरल एरिया से अर्बन की तरफ क्यों गए या सिटीज़ की तरफ क्यों गए? क्योंकि इन सर्च ऑफ एम्प्लॉयमेंट है ना, नौकरी के लिए अपॉर्चुनिटी इन फैक्ट्रीज़ में जो उनको लगाते थे, काम कर, काम के पैसे मिलते थे, वो उस अपॉर्चुनिटी के लिए वो क्या कहाँ गए, रूरल एरिया से माइग्रेट होके सिटीज़ की तरफ गए, है ना। This migration transforms the demographic and social structure of society. इसकी वजह से क्या क्या चेंजेस हो गई, कहीं ना कहीं इस माइग्रेशंस की वजह से हमारा जो डेमोग्राफिक है ना, डेमोग्राफिक मतलब लोगों की जो पॉपुलेशन है रूरल एरियाज़ में वो क्या हो गई, थोड़ी कम हो गई ना, डेमोग्राफी चेंज हो गई। डेमोग्राफी चेंज होगी ही जब लोग रूरल एरिया से अर्बन की तरफ जाएंगे या सिटीज़ की तरफ जाएंगे, तो जिन घरों में वो रहते थे वहाँ पे तो वो रहे नहीं ना। और सोशल स्ट्रक्चर ऑफ सोसाइटीज़ में भी चेंज आई। सोशल स्ट्रक्चर्स में एक सबसे बड़ी एग्जांपल बताता हूँ मैं सोसाइटीज़ की कि लोग फैमिली क्या हो गई, पहले जॉइंट फैमिली थी, सब एक जगह रहते थे, काम करते थे, मिल के काम करते थे, है ना। वो कुछ लोग उसमें से अगर सिटीज़ की तरफ चले जाएंगे तो बचेंगे कौन, फिर फैमिली क्या होने लगी, न्यूक्लियर फैमिली हो गई, ठीक है। तो सोशल स्ट्रक्चर में चेंज आ गई, है ना, सोसाइटीज़ के स्ट्रक्चर में चेंज आ गई, ठीक है। और क्या चीज़ हो गई Industrialization की वजह से, ये आपको पता चल गया कि अर्बनाइजेशन भी हुआ है ना, किसकी वजह से, Industrialization की वजह से, फैक्ट्रीज़ के सेटअप होने की वजह से। फिर बोलता है डिवीजन ऑफ लेबर भी हुआ। अब डिवीजन ऑफ लेबर मतलब जो काम है ना वो डिवीजन में हो गया। ऐसा पहले रूरल एरियाज़ में क्या होता था, एक ही इंसान आपको फर्नीचर, एक ही इंसान आपको वो लकड़ी भी बनाता था, लकड़ी का काम भी करता था, वही टीन देता था, तो मतलब वही पूरा घर को क्या, जो मिस्त्री आपको दीवार किसकी पत्थर की दे के देगा वही ईंटों की दीवार भी देता था, वही ऊपर टीन भी लगाता था। लेकिन अब क्या हो गया, डिवीजन ऑफ लेबर हो गई Industrialization में, है ना। तो अब स्पेशलाइजेशन हो गई है वर्क में। अब आपको जो इसने टीन लगाना है ना वो मिस्त्री ही अलग है, जिसने आपको दीवार दे के देनी है वो मिस्त्री अलग है, ठीक है, डिज़ाइन बनाने वाला मिस्त्री अलग है। या आप गांव में देखोगे तो गांव में पहले टाइम पे क्या होता था, डॉक्टर एक ही होता था, वही सर दर्द की दवाई देता था, वही टांगे दर्द होने की दवाई देता था, मतलब हर चीज़, पेट दर्द हो तो उसी की दवाई से काम हो जाता था, है ना। लेकिन अब क्या है, अब हर एक डॉक्टर क्या स्पेशलाइज्ड है, है ना, स्पेशलाइजेशन है डॉक्टर के। हार्ट का डॉक्टर अलग है, अगर आपको हार्ट प्रॉब्लम है तो आप कभी उस डॉक्टर के पास नहीं जाओगे जो किसी और का स्पेशलाइज्ड हो, है ना, जो आई स्पेशलिस्ट हो। तो ये क्या चीज़ बोलता है, बोलता है काम क्या होगा, डिवीजन हो गया। लेकिन ये मैंने आपको किसकी एग्जांपल दी, as a division of labour की, है ना। लेकिन अब Industrialization में कैसे डिवीजन हुई वो बताता हूँ मैं। बोलता है industrialization is associated more specialized to efficient division of labour, workers become more specialized in specific task. Workers भी क्या हो गए, जो फैक्ट्रीज में थे, जो इंडस्ट्रीज़ में थे, Industrialization की वजह से क्या हो गया, वर्कर्स स्पेशलाइज्ड हो गए अपने काम में। मीन्स के जिसको जो स्किल आता था, अगर किसी को मशीन चलानी आती है तो वो मशीन का काम करता था, जिसको मशीन चलानी नहीं आएगी उसको लेबर का काम दिया जाता था, ठीक है। तो लोगों को क्या कर दिया था, स्पेशलाइज्ड कर दिया था, ठीक है। Contributing overall efficiency of production process. ये सारी वजह किसकी थी, जो प्रोडक्शन प्रोसेस था उसके लिए इतनी, ये इतना कुछ चल रहा था, ठीक है, डिवीजन ऑफ लेबर।
तो ये भी किसका एस्पेक्ट है, इंडस्ट्रियलाइजेशन का। याद रखना इंडस्ट्रियलाइजेशन में डिवीजन ऑफ लेबर भी होती है। हर कोई मतलब एक ही काम नहीं करता, सारे कोई वर्कर नहीं होते फैक्ट्रीज में, कुछ वर्कर्स होते हैं, कुछ फैक्ट्री, कुछ मशीन्स चलाते हैं, कुछ उससे ऊपर होते हैं, कुछ ऑफिस संभालते हैं ना। तो इसीलिए क्या बोलता है उधर क्या होती है, डिवीजन ऑफ लेबर होती है। फिर क्या बोलता है, इकोनॉमिक चेंजेस आ गए, है ना। इंडस्ट्रियलाइजेशन में क्या था, ये इन पहले लोगों में क्या था, उनमें इकोनॉमिक नहीं होती थी, है ना, मनी नहीं होता था उतना। तो उसमें क्या हो गया, बोलता है इंडस्ट्रियलाइजेशन की क्या के आने के बाद ब्रिंग्स होता है ना, आना लाना, है ना। इंडस्ट्रियलाइजेशन ब्रिंग्स, उसने क्या लाया, about profound changes in economic structure, बहुत सी चेंजेस उसने लाई, है ना। प्रोफाउंड मीन्स बहुत गहरी बोल सकते हो या बहुत गंभीर चेंजेस लाई, गहरे profound changes in economic structure में लाई, ठीक है। जैसे कि traditional economics based on agriculture, जो पुरानी इकोनॉमी थी वो किसके बेस पे थी हमारी, वो थी हमारी एग्रीकल्चर के बेस पे, है ना। लेकिन इसने क्या कर दिया, उसको मतलब उसको ख़त्म कर दिया, ख़त्म ही हुआ है ना। Traditional economy based on economic give away, give way to industrial economy, इसने क्या किया, इसको इंडस्ट्रियल इकोनॉमीज में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। कैरेक्टराइज बाय के मैन्युफैक्चर्ड एंड सर्विस, है ना। सही, किसकी वजह से वहाँ पे क्या होने लगा, मैन्युफैक्चर जो भी एग्री एग्रीकल्चर से से रिलेट करती थी इकॉनमी हमारी, चाहे जो ट्रेडिशनल इकॉनमी थी, लेकिन कहीं ना कहीं इंडस्ट्रियल इकॉनमी किससे कैरेक्टराइज है, हमारी मैन्युफैक्चर से, प्रोड्यूस करने से, है ना, प्रोडक्शन से, ठीक है। This shift often often leads to increased economic growth and higher standard of living, है ना। ये इसकी वजह से क्या हो गया, एक मतलब इंक्रीज हो गई हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ और हायर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी हम रहने लगे, है ना। जो भी जो भी लोग हैं वो हायर स्टैंडर्ड लिविंग्स मतलब रहने लगे, ठीक है। तो ये क्या है, ये किसकी किसके एस्पेक्ट्स हैं, division of labour, economic changes, ये है हमारे इंडस्ट्रियलाइजेशन में, ठीक है। ये चीज़ें हमें कहाँ देखने को मिलती हैं, इंडस्ट्रियलाइजेशन में, ठीक है। और उसके बाद है हमारा नेक्स्ट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट। देखो अगर फैम ये क्या बोलते हैं इसको, फैमिली बोला नहीं मैंने, इंडस्ट्रियलाइजेशन या इंडस्ट्री सेटअप हुई है, इंडस्ट्रियलाइजेशन प्रोसेस हुआ है, तो उसकी वजह से हमारा क्या होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर भी डेवलपमेंट होता है, ठीक है। The need of transportation, economic communication network networks becomes crucial during industrialization, है ना। देखो हमें अगर कहीं पे फैक्ट्रीज हैं, कुछ है, वहाँ पे आपको सबसे पहले कुछ ज़रूरतें होंगी आपकी कि वहाँ जाओगे कैसे, वहाँ पहुँचोगे कैसे, है ना। कुछ ना कुछ आपकी क्या होगी, ज़रूरत होगी, ठीक है। वहाँ पे आपको ट्रांसपोर्ट चाहिए, कम्युनिकेशन नेटवर्क चाहिए, है ना, ज़रूरी है। बोलता है दिस रिजल्ट इन द, यही वजह थी कि जहाँ पे इंडस्ट्रीज़ थी, जहाँ पे फैक्ट्रीज थी, वहाँ पे क्या क्या चीज़ें आई, वहाँ पे कंस्ट्रक्ट हुई, रोड बनी, है ना, रेलवेज़ बने, क्योंकि ट्रांसपोर्ट इस ट्रांसपोर्ट भी तो करना है, कुछ मटेरियल लाना है, कुछ भेजना है, तो वो कैसे लाना है, कैसे मतलब एक फैक्ट्री तक पहुंचेगा, जब वहाँ पे ट्रांसपोर्ट सिस्टम होगा, रोड्स होंगी, रेलवेज़ होंगे, कैनल्स होंगे, टेलीग्राफ लाइंस होगी, बातचीत होनी चाहिए, facilitate the movement of goods and information, ठीक है। यह है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होने के होना किसमें, इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियलाइजेशन में, ठीक है।
तो ये अगर समझ आ रहा होगा कमेंट करना कि हाँ सर समझ आ गया, कोई दिक्कत आई होगी कमेंट करना सर ये पॉइंट समझ नहीं आया कि ये कैसे इसका एस्पेक्ट है, है ना। तो ये चीज़ें आपने भी खुद भी नोटिस कर रहे होगे। अभी भी आप अगर एक सिटी में रहते हो या नहीं भी रहते हो तो सिटी में सोच सकते हो कि ये चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं या नहीं देखने को मिलती है। एक फैक्ट्रीज़ में आपको वर्कर्स मिलते हैं नहीं मिलते हैं, एक फैक्ट्री में आपको ट्रांसपोर्ट सिस्टम देखने को मिलता है या नहीं मिलता है। इंडस्ट्रियलाइजेशन जो भी सिटीज़ हैं वहाँ पे आपको इंडस्ट्रियलाइजेशन में ये सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी कि नहीं मिलेंगी। अगर ये सारी चीज़ें मिल रही हैं तो इसका मतलब हम सही पढ़ रहे हैं। अगर कोई भी चीज़ आपको लगता है कि ये चीज़ नहीं है तो हम फिर गलत पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा सोशल इम्पैक्ट। देखो इंडस्ट्रियलाइजेशन में खाली कोई चीज़ों पे ही इम्पैक्ट नहीं पड़ा, हमारे समाज में भी कहीं ना कहीं क्या हुआ है, इम्पैक्ट पड़ा है, है ना। तो वो इम्पैक्ट क्या है, बोलता है industrialization has significant social implications, है ना। तो वो क्या है, it leads to rise of working class. क्या चीज़ें होगी, जो वर्किंग क्लास है वो बढ़ गई, है ना, मतलब वर्किंग क्लास। और चेंजेस इन फैमिली स्ट्रक्चर, मैंने आपको बता भी दिया कि कैसे एक फैमिली स्ट्रक्चर में क्या हुआ, चेंजेस हुई, किसकी वजह से, इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से, है ना। And the emergence of social new social class, और कुछ क्लासेस क्या है, न्यू सोशल क्लास आ गई, जैसे कि मिडिल क्लास बोल सकते हो आप, है ना, एक रिच क्लास हो गई, फिर क्लासेस में मतलब डिवीजन होने लगी। पहले क्लासेस में नहीं होती थी, पहले सब एक जैसे ही होते थे, एग्रीकल्चर ही होता था तो एक ही जैसे होते थे। फिर क्या हुआ, थोड़ा क्लासेस में क्या हो गई, डिवीजन हो गई, है ना, न्यू क्लासेस आ गई। जैसे कि फिर क्लासेस में हम कोई ये नहीं सोचना कि first class, second class, nursery class, वो क्लास नहीं है ये, ये कौन सी क्लासेस हैं, ये क्लासेस हैं अमीर, गरीब और मिडिल क्लास लोगों की, ठीक है। एक बहुत, एक जो सबसे जिसके पास ज़्यादा इकॉनमी थी, जिसके पास ज़्यादा, जिसकी फैक्ट्रीज थी, जिसकी इंडस्ट्रीज थी, है ना, जिसके बड़े बड़े वो मशीनें थी, वो वो मशीनें थी, वो क्या बन गए, वो हो गए रिच पीपल। मिडल आ गए जो वहाँ पे काम करते थे, जो थोड़े बहुत मतलब जिनकी रख लो मान के चलो जो ऑफिस वर्क करते थे, है ना, जो उनके अंडर ही थे मिडिल क्लास, है ना। फिर उसके बाद आगे जो लेबर वगैरह आ गए, वो आ गई पुअर क्लास, है ना। तो ये क्लास कहाँ इमर्ज हुई, ये हमारी इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से ही इमर्ज हुई, है ना। Labour movements, demand for worker rights, company industrialization, ये सारी चीज़ें आपको दिखती हैं कि डिमांड करते हैं वर्कर्स अपने राइट्स के लिए, है ना। ये कहाँ पे मिलता है आपको, इंडस्ट्रियलाइजेशन में, फैक्ट्रीज में वर्कर्स डिमांड करते हैं, ठीक है। उसके अलावा देखो इम्पैक्ट भी, इंफ्रास्ट्रक्चर भी है, ग्लोबलाइजेशन भी है, है ना। हम इंटरकनेक्टेड हैं एक देश दूसरे देश से, कुछ इंपोर्ट करते हैं हम दूसरे देश से लाते हैं, फिर उसको मैन्युफैक्चर करते हैं ना, तो वो क्या है, वो ग्लोबलाइजेशन है। Industrialization often link to globalization as industrialization nation seek new markets of their products and sources और रॉ मटेरियल सर वहाँ से हम कुछ मतलब रॉ मटेरियल लाते हैं, फिर यहाँ पे बनाते हैं, फिर हम सेल करते हैं ना। This lead to interconnectedness of economic and global scale, ठीक है।
तो ये इन क्या है, ये हमारे इंडस्ट्रियलाइजेशन से जुड़ा हुआ है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है हमारा इन्वायरमेंटल, इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट, ठीक है। इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट क्या है, बोलता है while industrialization has lead to economic growth and improved living standard, it has also been associated with environmental challenge. This increased due to या use of natural resources, pollutions, environmental degradations, common issues associated with industrialization. ये आपको भी पता है कि हमारे इन्वायरमेंट पे भी कुछ ना कुछ इम्पैक्ट पड़ता है, असर पड़ता है। जैसे कि हमारे जो मतलब ज़्यादा से ज़्यादा हम क्या कर रहे हैं, अपने नेचुरल जो भी हमारे पास रिसोर्सेज, नेचुरल रिसोर्सेज है उसका यूज़ कर रहे हैं ड्यू टू फैक्ट्रीज सेटअप करने के बाद, इंडस्ट्रियलाइजेशन होने के बाद, है ना, पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, इन्वायरमेंट डिग्रेडेशन हो रहा है ना, कॉमन यूज़ एसोसिएटेड इंडस्ट्रियलाइजेशन, ये सारी चीज़ें कहाँ से किससे जुड़ी हुई है, हमारे इंडस्ट्रियलाइजेशन से जुड़ी हुई हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा पॉलिटिकल चेंजेस। देखो कहीं ना कहीं हमारे इसमें क्या है, पॉलिटिकल चेंजेस भी हुए। The shift from agrarian society to industrialized ones often result in political changes. Government has adopt new economy realities, है ना, बहुत से इकॉनमीज जो है रियलिटीज़ एंड सोशल स्ट्रक्चर्स का क्या किया है गवर्नमेंट ने, अडॉप्ट किए हैं ना, नई नई मतलब चीज़ें, नई नई पॉलिसीज़ पॉलिटिकल चेंजेस में भी तो आई हैं। किसकी वजह से, इंडस्ट्री की सेटअप होने की वजह से पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज़ में इमर्ज हुए हैं, है ना, चेंजेस हुई है किसकी वजह से, इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से, ठीक है। ये हमारे क्या है, ये हमारे कुछ करैक्टरिस्टिक्स हैं, ठीक। तो कुछ मैंने आपको एस्पेक्ट्स बताए हैं ना, कुछ नेचर बताया है किसके, हमारे इंडस्ट्रियलाइजेशंस के। तो आपको पता है अगर वो चीज़ें थी तो कहीं ना कहीं उनका कुछ इफेक्ट भी तो है, है ना, इंडस्ट्रियलाइजेशन की कुछ इफेक्ट्स भी हैं हमारे। तो अभी इंडस्ट्रियलाइजेशन के क्या इफेक्ट हैं, इफेक्ट्स मतलब प्रभाव है ना, क्या प्रभाव है, तो उसका प्रभाव क्या है, असर क्या है, ठीक है, इफेक्ट्स क्या हैं। सबसे पहले इकोनॉमिक ग्रोथ पे देखेंगे हम। तो हम मैंने अपनी तरफ से जो भी पीडीएफ्स हैं उनमें हर एक चीज़ मेंशन की हुई है कि अगर किसी चीज़ का पॉजिटिव इम्पैक्ट है तो मैंने नेगेटिव इम्पैक्ट भी साथ-साथ में रखा हुआ है, ठीक है। तो हम दोनों चीज़ें देखेंगे। अगर इकोनॉमिक ग्रोथ का हमारे पास पॉजिटिव इम्पैक्ट है तो मैंने नेगेटिव भी लिख के रखा है कि नेगेटिव क्या है, ठीक है। तो पॉजिटिव इम्पैक्ट क्या है, industrialization has historically been associated with significant economic growth. The transition from agrarian economic to industrial industrialized ones has lead to increase increase productivity, higher income levels and development of new industries. आपको पता है इकोनॉमिक ग्रोथ का पॉजिटिव इम्पैक्ट यही है, कैसे कि जो हमारे एग्रेरियन जो मतलब कि जो हमारी एग्रेरियन इकॉनमीज थी वो इंडस्ट्रियलाइज्ड हो गई, मतलब है ना, वो हमने मतलब एग्रेरियन जो हमारी इकॉनमी थी वो हमने वो किस में ट्रांजिशन हुई है, उसका परिवर्तन क्या हुआ है, वो हमने मतलब किसमें कन्वर्ट हो गई, वो इंडस्ट्रियलाइज हो गई है, है ना। जिसकी वजह से क्या हुआ है कि industrialize ones has led to increase, क्योंकि जब एग्रेरियन इकॉनमीज थी एग्रीकल्चर से हमें उतना पैसा नहीं मिलता था, उतनी हायर हमारी इनकम नहीं रहती थी। लेकिन इंडस्ट्रियलाइजेशन फैक्ट्रीज़ के सेटअप होने के बाद क्या हुआ है, हमारी जो प्रोडक्टिविटी है वो भी चीज़ वो भी बढ़ गई है ना।
फैक्ट्रीज़ में मतलब ये बढ़ी कैसे या हायर इनकम लेवल मिलता है इंडस्ट्रीज़ फैक्ट्रीज़ में, डेवलपमेंट होती है न्यू न्यू इंडस्ट्रीज़ की, तो इसमें ये चीज़ें होती कैसे हैं, प्रोडक्टिविटी कैसे इंक्रीज़ हुई। हमारी जो मशीनें हैं, जो फैक्ट्रीज़ में मशीन्स हैं ना, एक इंसान इतना काम नहीं कर सकता जितनी मशीन कर सकती है, है ना। मशीन कोई रेस्ट नहीं लेगी, मशीन काम करती रहेगी, ठीक है, कंटिन्यू काम करेगी। और अगर इंसान की बात करें तो वो क्या है, वो कहीं ना कहीं रेस्ट ज़रूर करता है। तो इसी की वजह से क्या है, हमारी जो इन प्रोडक्टिविटी है वो इंक्रीज़ होती है, ठीक है, ठीक है। तो अब इसका नेगेटिव इम्पैक्ट क्या है, मैंने आपको पॉजिटिव इम्पैक्ट बताया, ठीक है। तो नेगेटिव इम्पैक्ट क्या है, इकोनॉमिक ग्रोथ जो है during industrialization often uneven, leading to income disparity between different social classes, है ना। उनके आपस में क्या कहीं ना कहीं क्या बोलते हैं, अंतर होता है, इनकम होता है, ठीक है, जो भी वहाँ पे वर्कर्स होते हैं। तो ये क्या है, ये एक नेगेटिव इम्पैक्ट बताता है, ठीक है, कि सोशल क्लासेस में मतलब डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस में क्या होता है, अपने अपने इकोनॉमिक इकोनॉमिक डिस्पेरिटीज़ होती हैं, लीडिंग टू इकोनॉमिक डिस्पेरिटी। सबसे पहला पहली चीज़ यही बोलती है ना, पहले ही क्या है बोलता है इकोनॉमिक डिस्पेरिटी करता है किसके बीच में, बिटवीन डिफरेंट सोशल क्लासेस के बीच में। डिस्पेरिटीज़ क्या होती है, डिस्पेरिटीज़ होती है जो हम अंतर बताते हैं ना, जिसमें डिफरेंस या असमानता, इक्वलिटी नहीं देना, इनइक्वलिटी है ना, disparity between different social classes. Exploitive किसको एक्सप्लॉइट करते हैं, किसको वो क्या बोलते हैं एक्सप्लॉइट करते हैं, वो करते हैं लेबर की practice and poor working conditions को has been common during certain phase of industrialization. ये आपको पता है इंडस्ट्रियलाइजेशन में एक्सप्लॉइट होता ही लेबर है ना, उसको एक्सप्लॉइट करते हैं, ठीक है। आज थोड़ा हो सकता है आपको बैकग्राउंड में थोड़ा बहुत आपको शोर सुनाई दे रहा हो, है ना, शोर सुनाई दे रहा होगा, तो ये वजह ये है कि मैं भी घर में नहीं हूँ, ठीक है, तो मैं नानी के घर आया हुआ हूँ, तो मे बी कोई शोर या छोटे बच्चे रोते हुए सुनाई दे रहे हों तो वो मैनेज कर लेना, ठीक है, क्योंकि अब क्लास तो लेनी ही थी, ठीक है, क्लास नहीं बनाते तो तो फिर फिर ज़्यादा मुझे लगता है ज़्यादा कमेंट आते कि सर आज क्लास नहीं बनाई, है ना, तो उसी को पूरा करने के लिए अब तो बना, इसीलिए बनाई है, वरना शायद नहीं बनाता। बट तो सेकंड चीज़ क्या है हमारी अर्बनाइजेशन है, ठीक है, आप मैनेज कर लेना, अगर शोर आ भी रहा है तो आपने क्या, मैं आपने भी मैनेज करना है, ठीक है। अर्बनाइजेशन पॉजिटिव इम्पैक्ट क्या है एक अर्बनाइजेशन का, सबसे पहली चीज़ पॉजिटिव इम्पैक्ट अर्बनाइजेशन का। पॉजिटिव ये है कि वहाँ पे क्या है, बड़े बड़े ये इंडस्ट्रियलाइजेशन टेंड टू कंसंट्रेट किस पे, economic activity in urbanise urban centres leading to the growth of cities, है ना, सिटीज़ की ग्रोथ होना, this can result infrastructure वहाँ पे, है ना, इंक्रीज जॉब अपॉर्चुनिटी ज़्यादा होती है जहाँ पे अर्बनाइजेशन होती है, जहाँ पे सिटीज़ होती है ना, ज़्यादा काम मिलता है लोगों को, development of cultural and educational institutions, ये सारी चीज़ें आपको इंडस्ट्रियलाइजेशन सिस्टम में या अर्बनाइजेशन में ही मिलेगी, जहाँ अर्बन एरियाज होंगे, जहाँ सिटीज़ होंगी, है ना, ये सारी चीज़ें आपको एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस अच्छे मिलेंगे, है ना।
आपको जॉब अपॉर्चुनिटी ज़्यादा मिलेगी, लेकिन कहीं ना कहीं उसका क्या है, कहीं ना कहीं उसका कोई नेगेटिव इम्पैक्ट भी रहता है, ठीक है। नेगेटिव इम्पैक्ट क्या है, rapid urbanization can lead to over crowding, ज़्यादा भीड़ भाड़ हो जाती है ना, ओवर क्राउड हो जाते हैं ना वहाँ पे, इनएडुकेट हाउसिंग हो जाता है, है ना, ठीक है, और इन एंड इनसफिशिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, है ना। ये सारी चीज़ें किस की कहाँ किसकी वजह से होती है, अर्बनाइजेशंस की वजह से होती है, ठीक है। सोशल इश्यूज क्या होते हैं, जैसे पुअर्टी होते हैं, क्राइम होता है, है ना। ये सारी चीज़ें क्या कहाँ पे आपको देखने को मिलती है, गरीबी, वहाँ पे स्लम्स एरियाज आपको मिलेंगे ज़्यादा, है ना। क्राइम आपको पता है सिटीज़ में, गाँव में नहीं होते इतने क्राइम जितने सिटीज़ में होते हैं ना। इनएडुकेट हेल्थ केयर मिलता है, can emerge dense population urban areas, है ना, ये आपको पता है। तो ये क्या था, एक नेगेटिव इम्पैक्ट है किसका, अर्बनाइजेशंस का, ठीक है। मैं पॉजिटिव नेगेटिव दोनों बता रहा हूँ। अगर आपको लगता होगा कि ये आपका वेस्ट ऑफ टाइम है तो बता देना, अगले जो भी लेक्चर्स आएंगे उसमें ऐसा नहीं होगा, और भी जल्दी ख़त्म कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको खाली पॉजिटिव इम्पैक्ट बता के या कहानी सुना के अब मैं अगर ख़त्म ही करना हो तो ये चीज़ें डिवीजन ऑफ लेबर मैंने आपको बताया भी है, बट आपको खाली मैंने डिवीजन ऑफ लेबर बताया है। मैं चाहता हूँ कि आपको कम से कम अगर हो सकता है, हम्म, आपको अगर मैंने पॉजिटिव इम्पैक्ट बताया अर्बनाइजेशंस का और वहाँ पे आपको आ गया कि, हम्म, ऑप्शंस में कोई क्वेश्चन ऐसा आ गया कि पुअर्टी होती है नहीं होती है इसमें इंडस्ट्रियलाइजेशंस में, है ना, उसका कोई इम्पैक्ट पड़ता है नहीं पड़ता है इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से, तो ये चीज़ें, या क्राइम कहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, रूरल एरियाज़ में ज़्यादा देखने को मिलेगा या अर्बन एरिया को देखने में मिलेगा, है ना। तो ये चीज़ें आप तभी कर सकते हो जब आपने दोनों चीज़ें पढ़ी हो, ठीक है। टेक्नोलॉजी, अभी कोई आपकी डेट शीट नहीं आई है तो अभी कोई पता नहीं है कि पेपर कब होगा, ठीक है। किसी ने कमेंट किया था कि पेपर कब होगा, हमें भी पता नहीं है कि पेपर कब होगा। हाँ, झूठ बताना, अगर झूठ सुनना है तो मैं आपको एज अ प्रिडिक्शन देता हूँ कि हाँ शायद जून जुलाई में हो, या किसी ने कमेंट करके झूठ ही बता दिया था, हम्म, एक ने किसी ने बताया है कमेंट करके कि जुलाई में होगा, एक ने बताया है मार्च में होगा। ये तो तुक्का तो कोई भी मार सकता है, वो तो आप भी गैस कर सकते हो कि हाँ अब इन्होंने सिलेबस दे दिया, मे बी मार्च में हो, है ना। तो आपको फ़िलहाल अपना सिलेबस कवर करना है, ठीक है। पेपर जब भी होगा वो सबको पता चलता है, वो आज वो टाइम नहीं है कि आपको पता ही नहीं चले कि पेपर कब है, ठीक है। आज अगर अभी नोटिफिकेशंस आती है तो हम्म, आपको दस यूट्यूब चैनल ऐसे होंगे आपने सब्सक्राइब करके रखे होंगे जो सबसे पहले आपको अभी मतलब नोटिफिकेशन आई होगी और आपको बता देंगे कि आपकी डेट शीट आ गई है। तो इसीलिए उसकी टेंशन नहीं करो आप, पेपर जब भी होगा उसकी टेंशन नहीं करो, ठीक है, वो सबको पता चल जाता है। आपको सिलेबस कवर करने की टेंशन होनी चाहिए, ठीक है। तो industrialization is categorized by technological innovations. अब हम मैं बात करता हूँ कि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट से मतलब क्या-क्या चीज़ें फ़ायदेमंद हुई और क्या कहीं ना कहीं उसका कुछ ना कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट भी आया, ठीक है। अगर पॉजिटिव टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हुई, मानते हैं हम कि उससे क्या हो गई, कोई टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन से क्या हुआ, इंक्रीज हुई हमारी एफिशिएंसी एंड प्रोडक्टिविटी, है ना।
ये तो हम मानते हैं कि फैक्ट मशीन्स आई, उसकी वजह से हम जो काम हम जो लेबर लगा के दस लेबर नहीं कर सकती थी वो एक मशीन कर रही है ना, तो वो तो हमारा फ़ायदा हुआ, ठीक है, वो हमारा पॉजिटिव इम्पैक्ट हुआ। It includes development of machineries, transportation, है ना, ये सारी चीज़ें, कम्युनिकेशन नेटवर्क्स, ये क्या है हमारे पॉजिटिव इम्पैक्ट्स हैं। किसकी वजह से? Industrialization की वजह से, है ना। Industrialization की वजह से ये इफेक्ट पड़ा, ये प्रभाव पड़ा हम पे। और नेगेटिव इम्पैक्ट क्या हुआ, कहीं ना कहीं इसकी वजह से क्या हुआ, technological change during industrialization can lead to job displacement हो गई, as machines often replace manual labours, है ना। जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दी कि एक मशीन दस इंसानों का काम कर रही है, लेकिन कहीं ना कहीं वो दस इंसान क्या हो गए उसकी वजह से, दस लोग क्या हो गए, बेरोज़गार हुए। तो ये क्या हुआ, ये नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ गया, है ना, एक सोसाइटीज़ में। This can contribute to social and economic upheavals, है ना, तो स्पेशली ड्यूरिंग ट्रांजिशनल पीरियड्स, ठीक है। तो ये क्या बोलता है, बोलता है कि कहीं ना कहीं किसकी वजह से, इंडस्ट्रीज़ की वजह से, फैक्ट्रीज़ की वजह से, मशीनरीज़ की वजह से, है ना, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट होने की वजह से क्या हुआ है कि जो लोगों का काम कहीं ना कहीं कम हुआ है। तो और क्या हुआ, अब नेक्स्ट है डिवीजन ऑफ लेबर। आपको मैंने पहले बताया पॉजिटिव इम्पैक्ट यही हुआ कि क्या हुआ, डिवीजन ऑफ लेबर से इंक्रीज हुई हमारी प्रोडक्टिविटी, क्योंकि लोग स्पेशलाइज्ड हो गए, जिसको जो काम आता था वो वही करने लगा, है ना। Specialised worker become more skilled, specific tasks and contributing economic efficiency, ठीक है, वो हो गया हमारा पॉजिटिव इम्पैक्ट। तो नेगेटिव इम्पैक्ट क्या हुआ, उसी को क्या करने लगे, अब जिसको जो आता था उसको बहुत टाइम तक उसको काम भी करना पड़ने लगा। The division of labour lead to monotonous, क्योंकि उसको वही काम करने पड़ने लगा, रिपीटेड वर्क, है ना, सेम इंडिविजुअल्स को। वर्कर्स में फेस हराश, है ना, फेस करता था वो हराश खुद को वर्किंग कंडीशंस में, ठीक है, क्योंकि उसको लॉन्ग आवर्स एंड एक्सप्लॉयटेशन होने लगी एम्प्लॉयर्स की, है ना, particularly in early stage of industrialization, खासकर ये पहले पहले बहुत ज़्यादा होती थी, ठीक है, अर्ली स्टेज ऑफ Industrialization में। तो ये इसका क्या था, नेगेटिव इम्पैक्ट था। नेक्स्ट है सोशल चेंज। अब सोशल चेंज में क्या होने लगा, पॉजिटिव चेंज क्या थी, पॉजिटिव चेंज क्या थी कि सोशल चेंज को क्या हुआ, including increase access to education मिलने लगी, है ना, जो मतलब सोशल हो गया, जो समाज में चेंजेस हुई है ना, सोसाइटीज़ में, तो उसमें क्या हो गया, एजुकेशन इंप्रूव हुई, लिविंग स्टैंडर्ड्स लोगों का बहुत ज़बरदस्त रहा, मिडिल क्लास एमर्ज हुई, कंट्रीब्यूट एम्पावरमेंट मिली, है ना, सर्टन सोशल ग्रुप्स को। जैसे कि एक पॉजिटिव इम्पैक्ट मैं ये भी बताऊँ कि वुमेंस को पहले राइट्स उतने ज़्यादा नहीं थे, है ना, तो सोशल चेंजेस ये हो गई कि वो जब फैक्ट्रीज़ में अब मतलब वुमेंस के पहले काम करना, बाहर का काम नहीं कर करते थे, लेकिन जब वो फैक्ट्रीज़ में चले गए तो वहाँ पे भी वो काम करने लगी, तो ये वुमेंस को क्या हुआ, एक एम्पावरमेंट हो गई, ठीक है। तो नेगेटिव इम्पैक्ट क्या है, सोशल इनइक्वलिटी होगी ऑफन कंपनी Industrialization में, द वर्किंग क्लास है ना, इनइक्वलिटी कैसे होगी, जैसे working class in particular faced exploitation या पुअर लिविंग कंडीशंस वाले बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट करते थे उनको, है ना।
ठीक है। पुअर लिविंग कंडीशंस जिनकी थी उनको बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया जाता था, जो सबसे लेबर मतलब जो मैनुअल लेबरर्स थे, काम करते थे। And limited access to education है ना, और हेल्थ केयर, सोशल टेंशन्स हो गई, है ना, बहुत सी टेंशन्स होती हैं, जैसे मैंने आपको क्राइम्स वगैरह की एग्जांपल दी थी, ये तो क्राइम भी एक समाज की टेंशन हो गई, लेबर मूवमेंट्स हो गई, है ना, जब उनको मतलब प्रॉपर उनके वेजेस नहीं मिलने लगे, है ना, जितना वो काम करने लगे तो लोग लेबर मूवमेंट्स हो गई। तो ये सारी क्या थी, ये सारी क्या है, सोशल चेंजेस है, ठीक है। उसके बाद क्या बोलता है, कहीं ना कहीं इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट भी है ना। पॉजिटिव इम्पैक्ट क्या है इन्वायरमेंट पे कि टेक्नोलॉजी इंप्रूव हो गई, हमारा लिविंग स्टैंडर्ड सही रहा है ना, डेवलपमेंट हो गई environmental regulations and cleaner technologies की, है ना। तो वो क्या था, इन्वायरमेंट पे इम्पैक्ट था, असर था। तो उसका नेगेटिव इम्पैक्ट क्या हो गया, जैसे ग्रीन हाउस गैसेज हो गई, है ना, पोल्यूशन हो गया, डिफॉरेस्टेशन करने लगे, कहीं ना कहीं इंडस्ट्रियलाइजेशन के फैक्ट्रीज के लिए वो डिफॉरेस्टेशन भी तो करनी थी उन्होंने, है ना। तो ये सारी चीज़ें क्या है, ये हो गई आपकी नेगेटिव इम्पैक्ट, ठीक है। तो फिर ग्लोबलाइजेशन की बात करें, ग्लोबलाइजेशन आपको मैंने पहले बताया, ग्लोबलाइजेशन वही था, वही है कि हम क्या ग्लोबलाइज हो गए, इंटरकनेक्ट हो गए हर एक कंट्री से, है ना, जुड़े हुए, जो चीज़ हमें चाहिए होती है। जैसे कि कुछ ग्लोबलाइजेशन की एग्जांपल मैं अभी बता देता हूँ आपको, जैसे फ्लिपकार्ट है, फ्लिपकार्ट है, अमेज़न है ना, हम क्या, हम ग्लोबलाइज हैं, कुछ भी चीज़ चाहिए होती है हम ऑनलाइन मंगवा लेते हैं और हमारे एड्रेस तक, घर तक पहुंच जाती है। तो वो क्या है, हम ग्लोबलाइज हैं, मतलब हमारी जो, हम, हमारी जो टेक्नोलॉजीज़ है वो कोई यहीं तक सीमित नहीं है, मतलब हर कहीं भी किसी भी देश से आप कुछ भी मंगवा सकते हो, किसी भी कंट्री से, ठीक है। जिसको देश समझ नहीं आ रहा है उसको कंट्री बता देता हूँ, किसी भी कंट्री से आप कुछ भी अगर आपको चाहिए होता है तो आप ऑर्डर कर लेते हो, ठीक है, पेमेंट कर दी, ऑर्डर कर दिया तो आप तक पहुंच जाता है, ठीक है। Industrialization is played a role globalization economy facility, international trade होता है, है ना, इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है, तो वो किसकी वजह से, वो ग्लोबलाइजेशन की वजह से हम जुड़े हुए हैं ना, ग्लोबलाइज हैं, एक दूसरे के इंटरकनेक्टेड हैं, ठीक है। तो एक्सचेंज ऑफ टेक्नोलॉजीज होता है, ठीक है, development of global supply chains है, ठीक है। याद रखना ये किसके हैं, इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात कर रहा हूँ मैं। तो आप बोलता है the globalization resulting from industrialization can lead economic dependency, और इसकी वजह से हम कहीं ना कहीं क्या है, उन पे ही डिपेंडेंट है, है ना। अगर कुछ इंपोर्ट करना है या एक्सपोर्ट करना है तो हम अब उन पे क्या है, डिपेंडेंसी है, है ना, हमारी इकोनॉमी उस पे ही डिपेंडेंसी है। एंड वल्नरेबिलिटी है, डेवलपिंग कंट्रीज में become dependent at limited range of industries, है ना। And global economic downturns can be widespread effects, ठीक है, वो इसका असर है, ठीक, याद रख लेना, ठीक है, ये इसका नेगेटिव इम्पैक्ट है। उसके अलावा क्या है, हेल्थ इम्पैक्ट पे क्या है, बोलता है हेल्थ इम्पैक्ट का पॉजिटिव बताएं तो पॉजिटिव क्या है कि नई नई टेक्नोलॉजी, मेडिकल टेक्नोलॉजीज हुई, वैक्सीन्स इंप्रूव है ना, इंप्रूव सैनिटेशन, बहुत सी चीज़ें क्या हुई है हेल्थ केयर की इम्प्रूव भी हुई हैं, ठीक है। तो अब इसकी वजह से क्या है, हेल्थ पे कैसे इम्पैक्ट पड़ता है, बोलते हैं पूर वर्किंग कंडीशंस जो exposure hazardous substance in industrial settings have historical posted health risk for workers. Industrial pollutions can also negative public health effect nearby communities, है ना। कहीं ना कहीं इंडस्ट्रियल का जो पोल्यूशन होता है वर्कर्स पे, उन उन वर्कर्स को भी तो वो कहीं ना कहीं पोल्यूशन पोल्यूट करता है, हेल्थ को नुकसान देता है ना। तो बोलता है ये क्या है, नेगेटिव पब्लिक हेल्थ इफेक्ट्स है। किसमें, क्या बोलते हैं, हेल्थ, इसमें हेल्थ इम्पैक्ट को लेके किस पे, इंडस्ट्रियलाइजेशन में, क्योंकि पोल्यूशन होता है, है ना, काम करते हैं फैक्ट्रीज चलेंगी तो पोल्यूशन तो होगा ही, ठीक है। उसके अलावा बोलता है कहीं ना कहीं कुछ क्या है, कल्चरल चेंजेस भी है, कल्चर वे ऑफ लाइफ हमारी चेंज होगी। या पॉजिटिव इम्पैक्ट क्या पड़ा हमारे वे ऑफ लाइफ पे, कैसे, जैसे कि हमने नए नए आइडियाज़ आ गए, है ना, एजुकेशन सिस्टम नया आया है ना, कुछ चीज़ें हमने नई चीज़ें ली है एजुकेशन सिस्टम या कल्चरल एक्सचेंज हो गया, culture exchange as people move to urban areas, कहीं ना कहीं हमारा कोई ट्रेडिशंस जो चीज़ें थी वो क्या बोलते हैं वो नहीं है, आज हमारी क्या है न्यू न्यू आइडियाज़ आ गए हैं, नई नई चीज़ें हमारे हम देख रहे हैं, नए नए आइडियाज़, नई नई बिलीफ सिस्टम हम फॉलो कर रहे हैं ना। तो नेगेटिव इम्पैक्ट क्या पड़ा, नेगेटिव ये इम्पैक्ट पड़ा, some argue that industrialization can contribute erosions of traditional culture, है ना, कहीं ना कहीं उसने क्या कर दिया है, ट्रेडिशनल कल्चर को ख़त्म कर दिया है, ठीक है। As society transition from agrarian to industrial economy, मैंने आपको पहले भी बताया कि सोसाइटी क्या होगी, एग्रेरियन से इंडस्ट्रियल इकोनॉमिक्स पे डिपेंडेंट हो गई है ना, वो चेंज होगी। The dominance of mass media and consumer culture also leads cultural homogenizations. तो अब क्या बोलता है, बोलता है कहीं ना कहीं क्या हुआ है, हमारे जो सोसाइटीज़ में है, जो हमारे कल्चर्स में है, जो चीज़ें हम एक जैसी मानते थे वो कहीं ना कहीं क्या हो गई है, चेंज हो गई है, ठीक है, याद रखना। तो ये क्या थे, ये कुछ कल्चरल चेंजेस थी, ठीक है। तो अब देखते हैं हम थोड़ा सा मॉडर्नाइजेशन, ठीक है, थोड़ा क्लास फिर ज़्यादा लंबी हो जाएगी, फिर लेक्चर बोरिंग हो जाएगा, ठीक है, ऐसा मानना है सबका। तो मैं आपको इसी मॉडर्नाइजेशन में थोड़ा सा बता देता हूँ कि मॉडर्नाइजेशन क्या होता है। वो हमने Industrialization पढ़ लिया, Industrialization क्या है, ठीक है। तो मॉडर्नाइजेशन क्या है, मॉडर्नाइजेशन रेफर करता है process of adopting and incorporating new methods, techniques, ideas, technologies और values into a society, organizations और system with the aim of bringing about improvements and progress. It is a dynamic and ongoing transformation that often involves changes in various aspects of life such as our technology, infrastructure, economy, governance, education, culture and social norms. देखो मैं आपको सबसे पहले बता दूं, मॉडर्नाइजेशन या मॉडर्न होना खाली एक चीज़ में मॉडर्न होना नहीं होता है। मॉडर्न ये नहीं है कि आप कोई पैंट कमीज़ लगा रहे हो, मतलब आज, आज के लोगों में क्या दिमाग में बैठा हुआ है कि लड़की पैंट शर्ट लगा रही है तो वो मॉडर्न है। वो मॉडर्न एक चीज़ को लेके नहीं होता है। मॉडर्नाइजेशन कोई छोटा मोटा प्रोसेस नहीं है, कोई छोटी चीज़ नहीं है। मॉडर्नाइजेशन मतलब आपकी हर एक चीज़ में चेंज होना, मतलब हर आइडियाज़ आपने अच्छी चीज़ें, मतलब ये नहीं है कि आप आपके जो बिलीफ सिस्टम्स हैं या आपके जो आइडियाज़ हैं वो दूसरे को लेके आपके कुछ नेगेटिव हैं और आप बोल रहे हो कि वो मॉडर्न है, नहीं, वो बिल्कुल मॉडर्न नहीं है। अगर कोई ड्रेस को लेके देखें, हर किसी का प्रोस्पेक्टिव्स होता है, हर किसी का नज़रिया अपना अपना होता है, हम वो भी पढ़ेंगे। मैंने वो भी प्रोस्पेक्टिव्स भी लिखे हुए हैं इस पर कि प्रोस्पेक्टिव्स के हिसाब से क्या क्या है, ठीक है। तो मतलब मॉडर्नाइजेशन सबसे पहले आपको ये दिमाग में बिठाना है कि मॉडर्नाइजेशन खाली कपड़ों को लेके मॉडर्नाइज होना नहीं है, ठीक है। मैं किसी गर्ल्स के लिए कुछ बोल नहीं रहा हूँ, ये समझ लेना पॉइंट मेरा। मेरे बोलने का मतलब है मॉडर्नाइजेशन होना खाली पैंट शर्ट लगाना मॉडर्नाइज नहीं, मॉडर्नाइजेशन का होना नहीं है, ठीक है। या किसी की फैमिली में खाली हाँ जी उन्होंने पैंट शर्ट लगाती हैं लड़कियाँ तो वो मॉडर्न है, नहीं, उनकी आइडियोलॉजीज़ में, उनके आइडियाज़ में चेंजेस होना, ठीक है। एक उनकी जो मतलब जो सोच है वो भी चेंज होनी चाहिए, ठीक है, वो भी मॉडर्न होनी चाहिए। उनकी जो मतलब सोच, जो उनका प्रोस्पेक्टिव, जो नज़रिया है वो बहुत हाई लेवल का होना चाहिए, तो हम मॉडर्न बताएँगे। उनके वे ऑफ लाइफ में, मतलब उनके तरीकों में क्या बोलते हैं, चेंजेस होनी चाहिए, वे ऑफ लाइफ में उनकी चेंजेस होनी चाहिए, तो हम मॉडर्न बताएँगे, ठीक है। इसीलिए मॉडर्नाइजेशन ये नहीं सोचना कि मॉडर्नाइजेशन कोई छोटा प्रोसेस है, मॉडर्नाइजेशन खुद में ही बहुत बड़ा टॉपिक है, ठीक है। अब देखो मैंने यहाँ पे लिखा भी है कि मॉडर्नाइजेशन रेफर करता है process of adopting and incorporating new methods, ठीक है। पुराने जो ट्रेडिशनल मेथड्स है कहीं ना कहीं उनको थोड़ा चेंज करने की जगह हम क्या कुछ नए मेथड्स यूज़ करते हैं, कुछ नई टेक्निक्स यूज़ करते हैं अपनी सोसाइटीज़ को चलाने के लिए, अपने अपने नए आइडियाज़ बताते हैं ना, जो जो नई नई चीज़ें देखते हैं। अब टेक्नोलॉजीज़ देखते हैं, वैल्यूज़ देखते हैं सोसाइटीज़ की, है ना, ठीक है। या organisation systems with aim to bring about improvements and progress, इन्हीं चीज़ों में क्या होना, अपनी इम्प्रूवमेंट्स होना, उनमें कुछ चीज़ें चेंजिंग होना, प्रोग्रेस होना, उसको बोलते हैं हम modernisation. Modernisation is a dynamic, it is a dynamic not and static. Modernisation आज जो जो चीज़ें हम आज कर रहे हैं वो वो कई देश या कोई बहुत सी कंट्रीज़ ने बहुत पहले कर दिया है, वो मॉडर्नाइज है, ये डायनेमिक प्रोसेस है, ये कोई स्टैटिक नहीं है। ये ऐसा नहीं है कि बस अगर आज हम ऐसे हैं तो ऐसे ही रहेंगे, नहीं, ये डायनेमिक प्रोसेस है, ये चेंज होगा एंड ऑनगोइंग ट्रांसफॉर्मेशन है। किसमें, that often involves the changes in various aspects of life. बहुत सी चीज़ों में चेंजेस होना, जैसे कि टेक्नोलॉजीज़ में, इंफ्रास्ट्रक्चर में चेंजेस होना। इस ये मतलब आज लोग क्या करते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर, जैसे कि कई जगहों पे स्कूल्स हैं, मॉडर्नाइज, मॉडर्न कैसे स्कूल बोलते हैं हम, वहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें चेंज होना, ठीक है। जैसे कि तो इस चीज़ में जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर में मैंने बताया आपको, जैसे कि मॉडर्नाइज कैसे होंगे, जैसे कि वहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो चेंज हो जाएगा। जैसे कि पहले ब्लैक बोर्ड पे पढ़ाते थे, अब वाइट मार्कर बोर्ड है ना, कहीं तो उससे भी ज़्यादा प्रोजेक्ट चलते हैं ना, तो वो क्या है, वो हमारा क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर में चेंज होना, ठीक है।
तो इंफ्रास्ट्रक्चर में चेंज होना है ना, मैंने आपको बता दिया, ठीक है। इकॉनमी में चेंज होना, गवर्नेंस में चेंज होना, एजुकेशन सिस्टम में चेंज होना, कल्चरल में, सोशल नॉर्म्स में, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे किसका प्रोस्पेक्टिव्स लेके क्या है, ठीक है। तो वैसे यहाँ पे शोर भी थोड़ा ज़्यादा है, ठीक है। तो आज का हम लेक्चर यहीं पे रख देते हैं, ठीक है। फिर मैं आपको डेफिनेशंस बताऊंगा कि क्या होता है, ठीक है। डेफिनेशंस में एक चीज़ को लेके नहीं बताऊंगा, पूरा मेरे पास देखो लिखा हुआ है कि सोसाइटी नॉर्म्स को लेके कैसे क्या है, ठीक है। तो सारी चीज़ें हम फिर से अच्छे से बताऊंगा। अब इसी के साथ मॉडर्नाइजेशन के साथ हम ग्लोबलाइजेशन भी नेक्स्ट क्लास में ख़त्म कर देंगे, ठीक है। तो आज का फ़िलहाल इतना ही रखते हैं, ठीक है। चलो thank you, thank you so much. Manage कर लेना, बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा शोर होगा, हेडफोन लगा के सुन लेना, या अगर सही आया होगा तो भी आप बता देना कमेंट करके कि सर ठीक है वीडियोस कि कैसी बनी है, आप भी देख लेना, ठीक है। आवाज़ क्लियर आनी चाहिए, आपको समझ आनी चाहिए, बस इतना भी बहुत है, ठीक है। चलो थैंक यू.